बिहारी कहानिकार फणिशोर नात रेनु जी की कहानी तीसरी कसम का सारांश सुनाने जा रहे हूं इस कहानी पे एक मुवी भी बन चुकी है आए सुनते हैं इस कहानी का सारांश ये कहानी गाओं के हीरामन गाड़ी वाले के जीवन को लक्ष करके लिखी गई है हीरामन एक बार एक नोटंकी में काम करने वाली निर्त्यांगना हीरा बाई को अपनी गाड़ी में अत्यधीक दूर ले जाता है मीरा बाई गाड़ी में अकेली ही रह जाती है उसका स्वरूप, उसकी भाषा, सब कुछ हीरामन को अच्छे लगते हैं वह हीराबाई की और आकरशित और आसक्त हो जाता है हीराबाई भी हीरामन को पसंद करने लगती है किसी अन्य कंपनी में हीराबाई नौकरी लग जाने के कारण वह गाउं छोड़ कर चली जाती है इस प्रकार हीरामन की दुनिया सूनी हो जाती है वह यह कहकर कलेजा थाम लेता है अजी हाँ मारे गए गुलफाम तीसरी कसम कहानी साराश इस प्रकार है हीरामन प्राय बीस साल से गाड़ी हागता है वह संभवत सीमा के उस पार सुरंग राज नेपाल से तसकरीड होता रहता है यह करते हुए उसके दिल में थकान हो गया है एक सीमा के इस पार तराई में उसकी गाड़ी पकड़ी गए थी जब वह बड़ी गद्दी के बड़े मुनीम जी को कपड़े की गाटों के साथ ले जा रहा था उस समय उसने अपने बैलों के साथ अंधेरों में भाग कर अपनी जान बचाई थी एक बार उसने सौर रुपे लेकर सरकस कंपनी के भाग डोय थे किन्तु आज हिरामन एक महिला को ले जा रहा था नाम है हिरा बाई वह पहले मतुरा मोहन नोटंकी में काम करती थी किन्तु उसको छोड़कर वह रीता नोटंकी में काम करने के लिए फार बिस गंज जा रही है उसने चमपा का इत्र अपने कपडों में लगा रखा है चमपा की सुगंद हिरामन को पागल बनाय दे रही है हिरामन के मन में हलचल होती है और वह हिरा बाई से बातें करता है हिरा बाई एक चालाक नारी की भाती उसको बढ़ावा देती रहती है लेखक लिखता है कि हिरा बाई ने परक लिया है कि हिरामन सचमुच ही रहा है हिरा को वह गटना याद आ जाती है कि जब वह इसी प्रकार अपने भावी को बंद गाड़ी में लाया था रास्ते में गाउं की बोली ठीठोली उसके कलपना लोक में भेज देती है जब वह इसी प्रकार अपनी दूसरी दुल्हन को लेकर आएगा उसकी पत्नी मर चुकी है विवा के थोड़े ही दिन बाद हिरा बाई के प्रती हिरामन एक विर्चित्र लगाव पैदा हो जाता है वह नहीं चाहता है कि अन्य कोई व्यक्ति हिरा बाई को देखे अत्वा हिरा बाई से उसको बात करते समय उसको कोई देखे कई गाड़ी वालों को आते जाते देखकर वह टपर का परदा डाल देता वह हिरा बाई को हाथ मूध होने के लिए भेज देता है कजरी नदी के किनारे ठहर कर हिरा बाई के स्वयम लोट कर आ जाने के बाद वह स्वयम नदी पार कर जाता है नहा धोकर बापास के गाउं में दही चुड़ा ले आता है तब तक हिरा बाई सो जाती है हिरा मन हिरा बाई को जगा कर कहता है उठिये, नीन तोडिये, दो मुट्टी जल्पान कर लिजिये, पूरी आपचारिक्ता के पश्चात दोनों व्यक्ति जल्पान करते हैं, हीरा बाई गाड़ी में और हीरामन दरी बिछा कर एक पेड़ की नीचे सो जाते हैं, दिन ढलने के बाद दोनों एक साथ जगते हैं, हीरामन गाड़ी चला देता है, हीरामन प्रमुक सड़क छोड़कर कनकपुर वाली सड़क पर गाड़ी मोर देता है, यहां सड़क भी फार विस गन जाती है, हीरामन को महुआ घटवार इनकी कथा याद का आ जाती है, और उसका रसिक स्वरूप मुखर होटता है कता के संदर में वह दो-तिन गीत भी गायाता है हीरा बाई उन गीतों को समझती है और उनका रस लेती है गीतों को गाते गाते हीरामन भाव विभोर हो जाता है उसकी आखों में आशु आ जाते हैं हीरा बाई हीरामन के गाने द्वारा प्रभावीत होती है और उसका अपना गुरू एवं उस्ताद मान लेती है हीरामन हीरा बाई के लिए कानपूर पहुंच कर चाय ले आता है वहाँ से चल कर रात के पहले पहर में वे लोग फारबिस गंज पहुंच जाते हैं फारबिस गंज के तो हीरामन हेत्टु घर की तरह है यहां उसके अन्य गाड़िवान साथ मिल जाते हैं हीरा बाई सब के लिए कौतूहल एवं आकरशन का विसे बन जाती है साथी सब लोग हीरामन को लक्ष करके छीटा कशी भी करते हैं हीरा बाई हीरामन को किराय भाड़े के पचास रुपए देती है हीरामन को यह अच्छा नहीं लगता हीरा बाई उसको अपनी स्थिति का अहसास करा देती है हीरामन को मानो कोई आसमान से जमीन पर गिरा देता हो हीराबाई हीरामन को रिता कंपनी में जाकर उससे भीट करने के लिए कहती है हीराबाई नौटंकी के अठनी वाले पचास पैसे दे देती है हीरामन अपने रुपयों वाली थैली हीराबाई को सौप देता है नौटंकी प्रारंब होती है और हीराबाई पर लोग आवाजें करते हैं हीरामन के साथियों को विशेश कर पलट दासका या बुरा लगता है थोड़ी सी कहा सुनी के पश्चात मार पीठ होने लगती है पुलिस वाले अपना डंडा फट कारते हैं नौटंकी का मेनेजर बीच में पकड़ कर पुलिस वालों को समझा देती है कि यह लोग हमारे आदमी है मत्रुआ मोहन कंपनी के आदमी दंगा करना चाहते थे वे लोग उन्हीं लोगों को ठीक कर रहे हैं करिब दस दिन तक नौटंकी चलती है दस दिन और दस रात ऐसे ही व्यतीत हो जाते हैं हीरा बाई की सेवा करने में वह स्वयम को भागिशाली समझता है उसके प्रतिपालक की उच्छुकता बरकरार बनी रहती है विशेश रुप क्या है प्रतेक घटना के साथ एक मन व्याग्यानिक व्यक्तित्व जुड़ा रहता है उसने जो सपना देखा वह एक चटके में तूट जाता है हीरा बाई उसको केवल दया का पात्र समझती है वह तीसरी कसम खाता है कि वह कंपनी की आरत की वह हनी कभी नहीं करेगा दो कसमें वह एक अन्य घटना के संदर में पहले ही खा चुका था वह चोर्बजारी का माल कभी नहीं लादेगा तता बाश की लदान किसी भाहौ नहीं करेगा चाहे कितनी भी मजदूरी क्यों न दे धन्यवाद कहानी पसंद आया तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें